Hello friends, welcome back to my channel. Rasmalai बनाने का प्रोसेस बड़ा ही लंबा होता है, पर आज हम बस एक ही गिलास दूध से 10 मिनट में rasmalai बना के तैयार करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं इस instant Rasmalai की रेसिपी को। इसके लिए हमने यहाँ पे रसगुल्ले ले लिए हैं। ये रसगुल्ले हमने घर पे बनाए हैं। rasgulla recipe की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके इसे चेक कर सकते हैं। इसके अलावा हमने यहाँ पे 2-3 चम्मच दूध में 12 से 15 रेशे केसर के भिगो के रख दिए हैं। यहाँ हमने मलाई के साथ ही पहले से बॉईल किया हुआ दूध एक गिलास ले लिए हैं। इन सब के अलावा लिए हैं 3 टेबलस्पून शुगर और हाफ टी स्पून लिए हैं इलायची का पाउडर। हमने यहाँ पे एक सॉसपैन में पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। पानी गर्म हो चुका है। गैस का फ्लेम को कर देंगे ऑफ। अब एक एक करके रसगुल्ले इसी पानी में डालेंगे और इसे 5 से 7 मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। दूसरे तरफ हमने और एक सॉसपैन को गैस पे चढ़ा दिया है। अब दूध को इसमें डाल देंगे और इसे हल्का गर्म होने देंगे। दूध हल्का गर्म हो जाए तो यहाँ पे हमने लिए हैं 1 कप मिल्क पाउडर। दूध हल्का गर्म हो जाए तो मिल्क पाउडर को इसमें ऐड कर देंगे। इसी टाइम इसके साथ शक्कर और इलायची पाउडर को भी ऐड कर देंगे। अच्छी तरीके से इन सबको मिला लेंगे और इसमें एक बॉयल आने देंगे। हमने दूध में मिल्क पाउडर ऐड किए हैं, इसीलिए दूध को हमें बहुत देर तक उबालने की ज़रूरत नहीं है। दूध में अभी बॉयल आने लगा है। इसी टाइम हम इसके साथ भिगोए हुए केसर को भी ऐड कर देंगे। अब फ्लेम को लो कर देंगे। रसगुल्ले गर्म पानी में पड़े हुए 5 मिनट हो चुके हैं। इन्हें अब पानी में से निकाल लेंगे। ये देखिए, ये रसगुल्ले और भी सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम एक रसगुल्ला लेंगे और दोनों हथेलियों के बीच में इस तरीके से प्रेस करके इसका रस निचोड़ लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसे प्रेस नहीं करना है, नहीं तो ये हार्ड हो जाएंगे। सेम इसी तरीके से हम सारे रसगुल्लों में से रस निचोड़ लेंगे। अब इन रसगुल्लों को एक-एक करके हम दूध में डालेंगे। हल्के हाथ से एक बार चला लेंगे और बस 2 मिनट के लिए इन रसगुल्लों को दूध में उबलने के लिए छोड़ देंगे। इसे उबलते हुए 2 मिनट हो चुका है। हमारी rasmalai बन के बिल्कुल तैयार है। अब गैस का फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। rasmalai अभी बिल्कुल ही ठंडी हो चुकी है। इसका कलर बहुत ही सुंदर आया है। इसे अब एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे गार्निश करेंगे कटे हुए पिस्ता से।
बहुत ही सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाली rasmalai बनके बिल्कुल तैयार है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं या फिर इसे दो से तीन घंटा फ्रिज में रख के ठंडा ठंडा भी इसे सर्व किया जा सकता है। मिनटों में बनने वाली और मुंह में घुलने वाली इस instant rasmalai recipe को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपको रेसिपी अच्छा लगे तो एक लाइक करें और इसे अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।